आप सभी को मेरा सादर प्रणाम और बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज की बेहद खास खबर में। मैं Sonia Chaudhary from Om Proptech private limited. तो साथियों, हर दिन अब मैं बहुत बड़ी बड़ी खबर के साथ तमाम नई अपडेट के साथ हाजिर रह रही हूँ, चाहे फिर वो यमुना प्राधिकरण के एयरपोर्ट से रिलेटेड हो या फिर मुआवजे से रिलेटेड, किसानों से रिलेटेड या जो भी वहाँ पर डेवलपमेंट चल रहा है उससे रिलेटेड। तो आज की भी बहुत बड़ी बड़ी खबर हाजिर है, एक दो तीन, मतलब अब तो रोज नई बहुत बड़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही हैं लगातार यमुना प्राधिकरण से। होता है ना कभी-कभी हर एक का समय आता है, तो अब जो समय चल रहा है वो यमुना प्राधिकरण का, और अब से एक लंबा समय यमुना प्राधिकरण अपने कब्जे में लेकर आगे दिन और रात बढ़ रहा है। तो आइए, क्या है खबर, पहले तो स्क्रीन पर डाल लेते हैं एक बार नजर। मोटो जीपी रेसिंग से मिलेगी उत्तर प्रदेश को मजबूती। जी, 24 से सितंबर से स्टार्ट होने वाली मोटो जीपी बाइक रेस और पूरा लगा हुआ है बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट तैयारियों में। तो इससे कहीं ना कहीं योगी जी का ये कहना है कि जो मोटो जीपी रेस हो रही है उससे उत्तर प्रदेश को कहीं ना कहीं मजबूती मिलेगी। वहीं दूसरी खबर, जेवर एयरपोर्ट से प्रभावित किसानों और अफसरों की बैठक जो हुई वो सफल रही। एक बैठक होनी थी 22 जून को, वो बैठक हुई जेवर एयरपोर्ट के किसानों से और जितने भी अधिकारी हैं सारे प्राधिकरण के, नोएडा प्राधिकरण के, यमुना प्राधिकरण के, सबके साथ एक बैठक हुई और वो बैठक बहुत ही सफल साबित हुई। वहीं एक और खबर, रेल और सड़क से जुड़ेगा Noida International Airport. लगातार लोगों के क्वेश्चन थे कि मैम ये Noida International Airport जो जुड़ेगा, चाहे फिर वो बुलंदशहर चोला स्टेशन तक बात कर लें या फिर अन्य जगह की बात कर लें, तो ये रेल और सड़क के द्वारा जोड़ा जाएगा और उसी के पास बनाया जाएगा लॉजिस्टिक पार्क, यानी कि लॉजिस्टिक हब। हर तरीके की प्लानिंग, हर तरीके की जो प्लानिंग और स्ट्रेटेजी यूज करी थी, अब वो कहीं ना कहीं एग्जीक्यूट और इम्प्लीमेंट होना शुरू हो रहा है उन पर। तो साथियों, इसमें कहना कोई भी दो राय नहीं होंगी कि जो मोटो जीपी बाइक रेस का आयोजन होने जा रहा है उसमें योगी जी ने बिल्कुल सही कहा है कि कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश एक अलग सौगात लेने जा रहा है, एक अलग मजबूती उत्तर प्रदेश की बनने जा रही है। तो जो योगी जी हैं उन्होंने एक टिकट बुकिंग का, क्योंकि शुरू हो गया है, टिकट बुक होनी शुरू हो गई है, तो उसको एक उन्होंने दिखा के टिकट को और ये अपनी जानकारी के माध्यम से लोगों को समझाया और बताया। मोटो जीपी बाइक रेस भारत में पहली बार हो रही है, तो ये बहुत खुशखबरी भी है हम सब लोगों के लिए, और सबसे बड़ी चीज उन लोगों के लिए जो सोच रहे थे, जिनकी उम्मीद थी कि यहाँ पर कुछ तो होना चाहिए। तो 2023 से शुरुआत होने लगी है बहुत सारी चीजों की।
तो अब 22 से लेके 24 सितंबर तक को हमें ये रेस देखने को मिलेगी और जो मोटो जीपी बाइक का जो शोर है, जो चहल पहल है, वो बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट में होता हुआ नजर आएगा। वहीं दूसरी बात करी हमने किसानों की कि जेवर एयरपोर्ट के जो किसान हैं वो कहीं ना कहीं अभी असहमत थे बहुत सारी चीज़ों से, उन्होंने बहुत सारे मुद्दे रखे और जो ज़मीन अधिग्रहण हो रही है उनकी जो बिंदुएं थी, उनकी जो समस्याएं थी, उनको उस बैठक में रखा गया। तो यमुना प्राधिकरण से प्रभावित गांव के किसानों की समस्याओं को लेकर चल रहा गतिरोध समाप्त हो गया है। अब दरअसल भारतीय किसान यूनियन की अगुवाई में चल रहे धरने पर 12 जून को जेवर के साबोता कट पर भारतीय किसान यूनियन की महापंचायत हुई थी। बहुत सारे किसानों ने धरना दे रखा था अपनी समस्याओं को लेके कि हमारी मांगे पूरी करो। वहीं जिसमें यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी नरेश टिकैत पहुंचे थे। उस दिन निश्चित हुआ था कि 22 जून को तीनों प्राधिकरण के अधिकारी और जिलाधिकारी मनीष कुमार वर्मा जेवर एयरपोर्ट के भूमि अधिग्रहण से जुड़े बिंदुओं पर किसानों से चर्चा करेंगे। 22 जून का समय था बैठक का और उसमें सारे ही प्राधिकरण के जो सीईओ हैं वो भी शामिल हुए और मनीष जी भी उसमें शामिल हुए और जो भी उनकी समस्याएं, जो भी उनकी दिक्कतें थी, उनको उस बैठक में रखा गया और उनका समाधान भी निकला है इस बार। वहीं इसी सिलसिले में गुरुवार को भारतीय किसान यूनियन की मीटिंग जिलाधिकारी मनीष कुमार वर्मा, यमुना प्राधिकरण के सीईओ अरुणवीर सिंह जी, greaternoida की सीईओ रितु महेश्वरी, सारे काफी सारे अधिकारी बैठक में शामिल रहे। वहीं जिलाधिकारी मनीष कुमार ने बताया कि जेवर एयरपोर्ट के हुए भूमि अधिग्रहण में पट्टे या सोर की जमीन है, डीएम से वार्ता हो गई है, मुआवजे पर सहमति अब बन गई है, उस जमीन का किसानों को मिलेगा। जो बढ़े हुए मुआवजे की मांग थी उस मुआवजे की भी बात हो गई है और उन्हें उसी हिसाब से किसानों को दिया जाएगा। किसानों की विस्थापना से जुड़ी की मांगों पर भी विचार चल रहा है। न्यूनतम भूखंड का आकार 50 से बढ़कर 100 वर्ग मीटर किया जाए। जो न्यूनतम, जो मिनिमम भूखंड दिया जाता है किसानों को, वो 50 से बढ़ाकर 100 मीटर की मांग की और वो भी उस पर भी सहमति हो गई है। परिवार के एक सदस्य को नौकरी या 5 लाख रुपए मुफ्त प्रावधान है, इसे बढ़ाकर 12 लाख किया जाए। उन्होंने बोला कि या तो किसी सदस्य को नौकरी मिले या नौकरी नहीं देते हैं तो 5 लाख से बढ़ाकर उसे 12 लाख की एक धनराशि दें। तो काफी सारी चीजें रखी हैं किसानों ने इस बार अपनी। वहीं सीओ अरुणवीर सिंह ने बताया कि 9 गांवों का 64.7% मुआवजा बांटने की प्रक्रिया 26 जून से शुरू होगी। 9 गांवों में जो 64.7 बढ़ा हुआ मुआवजा है वो बांटना शुरू हो जाएगा, वो भी कैंप लगाकर गांव के बाहर। तो जो जो समस्याएं, जो जो चीजें, जो जो परेशानियां आ रही हैं उनका साथ के साथ निवारण भी कर रहा है अब प्राधिकरण, और तीनों ही प्राधिकरण मिलकर समस्याओं को सुलझा रहे हैं और उनसे निकलकर अपनी सफलता को प्राप्त कर रहे हैं।
वहीं आबादी और बैकलीज से जुड़ी आपत्तियां लेकर उन पर कार्रवाई हो रही है। जल्द ही किसानों को आबादी का लाभ मिलेगा। पुश्तैनी और गैर पुश्तैनी किसानों को जल्द ही सात परसेंट वाले जो प्लॉट हैं वो भी आवंटित होंगे, वो भी उन्हें मिलेंगे। नोएडा और greaternoida के सीईओ रितु महेश्वरी जी ने कहा कि किसानों की आबादी बैक लीज के लिए आपत्तियां दी गई थी, उन पर कार्य पूर्ण हो चुका है। अब 26 जून से 10 गांवों का आबादी निस्तारण होगा। उन्होंने भी अपनी बातें रख दी कि जिसको जो समस्या आ रही थी, चाहे वो लीज से रिलेटेड हो, चाहे फिर वो सात परसेंट भूखंड से रिलेटेड, उन सब का समाधान बैठक में निकल चुका है, जो कल ही में बैठक हुई थी। वहीं Noida International Airport को शानदार सड़कों और रेल से जोड़ा जाएगा। दिल्ली हावड़ा रेल लाइन पर बुलंदशहर जिले में चोला रेलवे स्टेशन है। चोला से एयरपोर्ट तक अब नई रेलवे लाइन और एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन थे कि मैम प्लीज ये बताइए कि उसका क्या अपडेट रहा, वो सड़क के थ्रू जोड़ा जाएगा या रेलवे लाइन के थ्रू। तो वो रेलवे लाइन और एक्सप्रेसवे से जोड़ा जाएगा Noida International Airport को। चोला और वैर रेलवे स्टेशन के बीच Yamuna Authority लॉजिस्टिक पार्क बनाएगी। इन दोनों प्रोजेक्ट का प्रस्ताव Yamuna Authority ने अब तैयार कर लिया है और Yamuna Authority की 26 जून को होने वाली बैठक में उस प्लान को दर्शाएगी और उन्हें बताएगी। तो साथियों, प्राधिकरण तो अपनी सारी दिक्कतें जो परेशानी है वो सब पर अपना काम लगातार कर रहा है और उस हिसाब से आगे बढ़ रहा है। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम केवल सुन रहे हैं और समय निकाल रहे हैं और जब इंतजार कर रहे हैं और कि अभी रेट और कितना बढ़ेगा। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन कि मैम आपको लगता है कि रेट बढ़ेगा और, तो बिल्कुल बढ़ेगा साथियों। लगातार वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश भी कर रहे हैं कि रेट में अभी बहुत उछाल आएगा, तो अब भी अपना पैसा लगाएंगे तो एक अच्छे एप्रिसिएशन के साथ आप यमुना प्राधिकरण से एक अच्छी एक्सपेक्टेशन के साथ निकल सकते हैं। बाकी मैं तो हर दिन हाजिर रहूंगी बेहद बड़ी बड़ी खास खबर के साथ, तमाम नई नई अपडेट के साथ। प्राधिकरण की कोई भी नई खबर आती है, कोई भी न्यूज़ आती है, या फिर क्या काम चल रहा है और कैसा रहेगा आने वाला इसका भविष्य, उस पर लगातार हम कोशिश करते हैं न्यूज़ के माध्यम से आप तक वो चीज़ें पहुंचाने की। लेकिन सफल हम जब होंगे इन वीडियोस से, इन खबर से, जब आप अपना अच्छा पैसा लगाकर और एक अच्छा एप्रिसिएशन आप यहाँ से लेकर जाएंगे। बाकी आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है तो स्क्रीन पर नंबर हमेशा मेंशन रहते हैं, eight five one zero eight zero one eight zero one nine eight double zero five double zero seven double zero. Office address भी है, कंपनी का नाम Om Proptech private limited, Alpha one tower M S X two, fifth floor, commercial belt, greaternoida, near Pari Chowk. Office आकर भी आप अपनी चीज़ें रख सकते हैं, कुछ भी पूछ सकते हैं, सारी समस्याओं का यहाँ भी आपको समाधान मिलेगा। और अगर मन है इन्वेस्टमेंट करने का तो देर मत कीजिए, इन्वेस्ट कर दीजिए। बाकी जल्द मिलूंगी बहुत बड़ी खबर और बहुत अच्छी अपडेट के साथ। अब लेती हूँ आपसे विदा, धन्यवाद।